हेलो फ्रेंड्स, आप सभी का स्वागत है। फ्रेंड्स, आपके बोर्ड के एग्ज़ाम में गद्यांश और पद्यांश से संबंधित जो प्रश्न पूछे जाते हैं, आज उन सभी गद्यांश और पद्यांशों को आपको ट्रिक से बताएंगे कि आप गद्यांश और पद्यांश को कैसे हल करेंगे, ठीक है। और बोर्ड के एग्ज़ाम में अपने कॉपी को कैसे लिखें कि गद्यांश और पद्यांश से संबंधित एक नंबर भी एग्जामिनर न काटे। तो आपको सभी तरीका बताने वाले हैं, तो आप वीडियो को लास्ट तक जरूर देखें। फ्रेंड्स देखिए, आपको जो प्रश्न पत्र मिलेगा तो प्रश्न पत्र में यहाँ पे खंड ब रहेगा, जहाँ से आप सभी का स्टार्ट होता है गद्यांश और पद्यांश, ठीक है। यहाँ पे लिखा रहता है वर्णनात्मक प्रश्न। पहला प्रश्न यहाँ पे है, निम्नलिखित गद्यांशों में से किसी एक गद्यांश पर आधारित सभी प्रश्नों के उत्तर दीजिए। टोटल ये छः नंबर का पूछता है, ठीक है। देखिए फ्रेंड्स, जब भी इस गद्यांश और पद्यांश को जब आपको हल करना होगा तो आपको जो गद्यांश दिया रहता है इसी में इसके पाठ का नाम छिपा रहता है, बस उसको आपको पता करने का तरीका पता होना चाहिए, ठीक है। देखिए यहाँ पे गद्यांश को पढ़ते हैं और फिर इस पे आधारित जो यहाँ पे तीन प्रश्न पूछता है उसका आंसर देखिए आप कैसे लिखेंगे बोर्ड के एग्जाम में, ठीक है। देखिए जब यहाँ पे पढ़ेंगे कि अश्वारोही पास आया, ममता ने रुक रुक कर कहा। अब देखिए यहाँ पे बस इसी शब्द को पकड़ लीजिएगा, ममता। इसका मतलब ये शब्द आप पकड़ लीजिए कि ममता दिया है तो इसका मतलब ये ममता नामक पाठ से लिया गया है। जब ममता नामक पाठ से लिया गया है तो इसके लेखक कौन है, तो इसके लेखक है जयशंकर प्रसाद जी। अब देखिए पहले का आंसर आपको देना है, देखिए कैसे आंसर देंगे। यहाँ पे देखिए आप क्या करेंगे, प्रश्नोत्तर संख्या लिख लीजिएगा, जैसे वन है तो वन डाल लीजिएगा, सेकेंड रहेगा तो सेकेंड डाल लीजिएगा। अब देखिए इसका आंसर जैसे आपको लिखना होगा तो कैसे लिखेंगे, पहले यहाँ अश्वारोही एक शब्द लिख लीजिएगा और यहाँ से लास्ट का एक दो शब्द लिख लीजिएगा, जिससे एग्जामिनर तुरंत समझ जाए कि आप किस गद्यांश का आंसर दिए हैं। यहाँ पे देखिए आप लिख लेंगे अश्वारोही डॉट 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 करके गृह में जाती हूँ। अब देखिए जैसे संदर्भ लिखना रहेगा, सिर्फ आप एक संदर्भ याद कर लीजिए, यही संदर्भ चाहे आपका संस्कृत कृत से संबंधित, चाहे पद्यांश से संबंधित, चाहे गद्यांश से संबंधित संदर्भ लिखने के लिए आता है तो यही लिखा जाता है। बस आपका पाठ का नाम और लेखक का नाम सिर्फ बदलता है, ठीक है। देखिए कैसे लिखेंगे, लिखेंगे संदर्भ। प्रस्तुत गद्यांश हमारी पाठ्यपुस्तक हिंदी के गद्य खंड में संकलित ममता। देखिए आपको बताया ना, यहाँ पे ममता पकड़ लेंगे, वही शब्द आपको बता देगा कि किस पाठ से लिया गया है। तो ममता नामक पाठ से लिया गया है। इसके लेखक जयशंकर प्रसाद जी हैं। आप इस प्रकार से सिर्फ लिखते हैं तो इस पे दो नंबर आपको तुरंत एग्जामिनर दे देगा। फिर इसके बाद देखिए आपसे अगला नंबर का प्रश्न कर रहा है कि गद्यांश के रेखांकित अंश की व्याख्या कीजिए। यानी कि देखिए जो रेखांकित अंश है उसी का व्याख्या आपको करना है। जैसे देखिए रेखांकित अंश यहाँ से दिया है, कि मैं आजीवन अपनी झोपड़ी के खोदे जाने के डर से भयभीत रही। भगवान ने सुन लिया, मैं आज इसे छोड़ रह जाती हूँ, अब तुम इसका मकान बनाओ या महल, मैं अपने चीर विश्राम गृह में जाती हूँ। तो इसका देखिए अपने शब्दों में कैसे इसकी व्याख्या करेंगे। सेकेंड नंबर आप यहाँ पे डालिएगा और यहाँ पे लिखिएगा रेखांकित अंश की व्याख्या। जब रेखांकित अंश की व्याख्या लिखेंगे तो यहाँ पे लिखेंगे, देखिए जैसे लिखे हैं इसी तरह देख लीजिए और इसी तरह बोर्ड के एग्जाम में इस प्रश्न का आंसर दीजिएगा। देखिए यहाँ पे प्रसाद जी लिख सकते हैं या लेखक के अनुसार भी लिख सकते हैं। तो देखिए प्रसाद जी कहते हैं कि ममता ने अश्वारोही सैनिकों को अपने पास बुलाया और कहा कि किसी समय इस झोपड़ी में रात बिताने वाले व्यक्तियों ने एक सैनिक को यहाँ घर बनवाने के लिए कहा था। मैं इस झोपड़ी को खोने के भय से पूरी ज़िंदगी डरती रही, क्योंकि इस झोपड़ी के साथ उसके जीवन की बहुत सी यादें जुड़ी थी। मैं जब तक जिंदा रही तब तक ईश्वर ने इसे बचाए रखने के लिए प्रार्थना सुन ली। अब मैं यह दुनिया छोड़ कर जा रही हूँ। ठीक है, तो जो यहाँ पे है इसी प्रकार से इसका क्या करना रहेगा, आपको व्याख्या करना रहेगा। यानी कि मैं आजीवन अपनी झोपड़ी के खोदे जाने के यानी डर से, मतलब जो यहाँ पे लिखा है उसी को अपने शब्दों में लिखना रहता है। फिर इसके बाद आपको क्या लिखना रहेगा कि अब मैं यह दुनिया छोड़कर जा रही हूँ, अब तुम चाहे मकान बनाओ या महल, मैं तो मृत्यु की गोद में चीर विश्राम करने जा रही हूँ, जहाँ मुझे अनंत काल तक विश्राम मिलेगा। इसे क्या करना रहता है कि अपने शब्दों में यहाँ जो रेखांकित भाग है इसी को अपने शब्दों में इसका रेखांकित अंश की व्याख्या करना रहेगा। फिर अगला प्रश्न आपसे पूछता है कि ममता के आजीवन भयभीत रहने का क्या कारण था। तो अपने झोपड़ी के खोने की डर से क्या थी, जीवन भी जीवन भर वो क्या थी, भयभीत थी। देखिए इसका आंसर आप कैसे लिखेंगे, तो इसका आंसर लिखेंगे तीसरा नंबर डालेंगे और लिखेंगे ममता आजीवन अपनी झोपड़ी खो खुदवाने के डर से भयभीत रही, यानी पूरे जीवन भर जब तक वो जीती रही तब तक अपने झोपड़ी को खोने के डर से या खुदवाने के डर से भयभीत रही। तो इसी में इन्हीं सभी प्रश्नों का जो यहाँ पे पूछता है इसका आंसर इसी में छिपा होता है, बस आपको तरीका पता होना चाहिए कि आप इसका आंसर कैसे निकाल सकते हैं। ठीक है, ये चीज़ समझ में आ गया होगा। अब देखिए इसी से संबंधित जैसे यहाँ वर्णात्मक प्रश्न फर्स्ट था, यहाँ पे अथवा में करके देता है तो आपको ऊपर वाला प्रश्न आता है तो इसका आंसर दीजिएगा या सेकंड वाले का आंसर दीजिएगा। आपको दोनों प्रश्न को आंसर बता देते हैं, इसे जरूर तैयार कर लीजिए। आपको इसी में से संबंधित आपके बोर्ड के एग्जाम में प्रश्न देखने के लिए मिलेगा। देखिए अथवा में करके है तो इसका आंसर आप कैसे लिखेंगे, देखिए इस प्रश्न को भी हल करके आपको बताते हैं कि इस प्रश्न का आंसर कैसे लिखेंगे। आपको वही काम करना है कि यहाँ से लेके यहाँ तक आप एक बार ध्यान से पढ़ लीजिएगा, इसी में इसका आंसर छिपा रहता है। ठीक है, जैसे देखिए आपको बताते हैं, कितना जीवन बरस पड़ा है इन दीवारों पर, जैसे फसाने अजायब का भंडार खुला पड़ा है। कहानी से कहानी बनतो चलो गई है, बंदरों की कहानी, हाथियों की कहानी, हिरणों की कहानी, कहानी क्रूरता और भय की, दया और त्याग की। देखिए जब इस वाक्य को आप पढ़ रहे हैं तो इस वाक्य को पढ़ते समय, जब यहाँ पे आप पढ़ते समय आप आगे तक चले आइएगा, जैसे जहाँ पाप है वहीं क्षमा का सोता फूट पड़ा है, राजा और कंगले, विलासी और भिक्षु, नर नारी, मनुष्य और पशु सभी कलाकारों के हाथों सिरसते चले गए हैं। हैवान की हैवानी को इंसान की इंसानियत से कैसे जीता जा सकता है, कोई अजंता में जाकर देखे। यहाँ शब्द पकड़िएगा अजंता, और यही पाठ का नाम आपको यहाँ से मिल जाएगा कि, कि ये किस पाठ से लिया गया है, तो अजंता। तो देखिए आप जो पूरे यहाँ पे जो गद्यांश दिया रहता है, जब गद्यांश को आप ध्यान से पढ़ के देखेंगे तो उसी में उसका पाठ का नाम छिपा रहता है। जैसे पहले वाले प्रश्न में बताया था कि ममता लिखा था तो ममता से पकड़ लेंगे, यहाँ लिखा है अजंता, तो अजंता से पकड़ लेंगे कि अजंता नामक पाठ से लिया गया है। अब अजंता नामक पाठ से लिया गया है तो इसके लेखक कौन है, तो डॉक्टर भगवत शरण उपाध्याय जी हैं। अजंता के लेखक कौन है, तो डॉक्टर भगवत शरण उपाध्याय जी हैं। अब देखिए यहाँ पे भी आपसे तीन प्रश्न पूछता है। पहला है कि उपर्युक्त का संदर्भ लिखिए। अब उपर्युक्त का संदर्भ लिखना है तो संदर्भ लिखना आप सभी को अभी बताए हैं, कैसे लिखेंगे। देखिए यहाँ प्रश्नोत्तर संख्या वन डाल दीजिएगा, अथवा वाला जब कीजिएगा तो यहाँ अथवा डाल दीजिएगा, और यहाँ से स्टार्टिंग के एक दो शब्द और लास्ट के दो शब्द लिख लेते हैं, जिससे पता चल जाए एग्जामिनर को कि कौन कौन से आंसर दे रहे हैं। जैसे कितनी जीवन डॉट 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 करके नाम नहीं लेती। अब देखिए संदर्भ लिखना है, संदर्भ लिखिएगा, लिखिएगा कैसे कि प्रस्तुत गद्यांश हमारी पाठ्य पुस्तक हिंदी के गद्य खंड में संकलित अजंता नामक पाठ से लिया गया है। ठीक है, इस लिया, लिया गया है लिख लेंगे, जिसके लेखक डॉक्टर भगवत शरण उपाध्याय जी हैं, यही आपको बताए हैं। तो इस प्रकार से देख सकते हैं, इस प्रकार से संदर्भ लिखेंगे। अब जो यहाँ पे रेखांकित किया गया है, सिर्फ एक लाइन रेखांकित किया गया है, इसका क्या करना है, आपको व्याख्या करना है। तो देखिए इसको व्याख्या अपने शब्दों में कैसे करेंगे, यहाँ पे देखिए आप लिखेंगे दूसरा नंबर, यहाँ पे हेडिंग बनाएंगे रेखांकित अंश की व्याख्या, और यहाँ पे लिखेंगे लेखक का कहना है कि अजंता की गुफाओं में, ठीक है, अजंता की गुफाओं में, देखिए फिर इसके बाद लिखेंगे आप देखिए यहाँ पे लिखेंगे, दीवारों पर बने चित्र इतने सुंदर हैं कि उन्हें देखकर लगता है कि दीवारों पर जीवन उतर आया है। अजंता के इन भित्ति चित्रों में आश्चर्यजनक कथा, ठीक है, कहानियाँ सिमटी हुई है। चित्रों का एक दूसरे से ऐसा सामंजस्य है जैसे कि एक चित्र की कहानी, ठीक है, एक चित्र की कहानी दूसरे चित्र की कहानी से जुड़ी हुई है। इसको अपने शब्दों में लिखना रहता है, ठीक है। आप पाठ पढ़े होंगे तो अपने शब्दों में आसानी से लिख सकते हैं। अब देखिए तीसरा नंबर का जो यहाँ पे है, देखिए तीसरा नंबर का है कि यहाँ पे कह रहा है कि कलाकारों के हाथों से क्या-क्या सरिश्ते चले गए, यानी कलाकार जो थे वो क्या-क्या यहाँ पे सरिश्ते चले गए हैं। तो आप सभी को पता है कि जो कलाकार थे, बंदर की कहानी, जो भिक्षु है, नर भिक्षु हैं, सब मतलब वहाँ पे बताया गया है। इसी को कैसे लिखेंगे, देखिए तीसरा नंबर डालेंगे और लिखेंगे, दीवारों पर बने चित्र राजा, कंगले, भिक्षु, नारी, नर नारी, मनुष्य और पशु से संबंधित है। उनमें हैवान की हैवानियत को मनुष्य की मनुष्यता से कैसे जीता जा सकता है, उसे अपने शब्दों में इसका आंसर दे देंगे। और इस तरह यदि लिखते हैं तो पूरे के पूरे आपको छः नंबर इस पर मिल जाता है। तो आपको दोनों प्रश्नों का आंसर बता दिए हैं, इन दोनों प्रश्नों को जरूर तैयार कर लीजिए। अब चलिए अगले प्रश्न को देखते हैं, ठीक है। देखिए आपसे अगला नंबर का जो प्रश्न पूछता है कि पद्यांश पर आधारित प्रश्न पूछता है। एक तो गद्यांश से पूछता है, एक पद्यांश से, ठीक है। पद्यांश से भी आपका छः नंबर का प्रश्न रहता है। देखिए पद्यांश को आप कैसे हल करेंगे। देखिए दिया है कि पुरुषे निक्सी रघुबू रघु रघुबीर बहु धरी धीर दे मग में डग दवे, यानी यहाँ से लेके यहाँ तक जब आप पढ़ेंगे, पढ़ने के बाद यहाँ से संबंधित तीन प्रश्न पूछता है। पहला पूछता है उपयुक्त पद्यांश का संदर्भ लिखना और श्री राम के नेत्रों से आंसू क्यों बहने लगे, रेखांकित अंश पर कुटी करिहों की। देखिए यहाँ पे जो ये कित है मैं कौन सा अलंकार, यानी अलंकार। देखिए श्री राम के बारे में किसने सबसे ज़्यादा व्याख्या किया था, तो गोस्वामी तुलसीदास जी ने किया था। जब इस वाक्य को पढ़ेंगे और यहाँ से एक शब्द पकड़, पकड़ लेंगे, श्री राम के नेत्रों में आंसू क्यों बहने लगे, तो इस शब्दों को पकड़ के भी आप इसका निकाल सकते हैं कि इसको किसने लिखा था, तो गोस्वामी तुलसीदास जी ने लिखा था। अब देखिए इसका जैसे संदर्भ लिखना रहेगा तो पद्यांश का संदर्भ आप कैसे लिखेंगे, तो देखिए यहाँ पे पहले आप लिख लीजिएगा, वही काम कीजिएगा, यहाँ पर लिख लीजिएगा। लिखने के बाद यहाँ से पहले नंबर संदर्भ लिखिएगा और संदर्भ देखिए जैसे आप गद्यांश का लिखें उसी तरह पद्यांश का भी लिखना रहता है, बस आपको गद्यांश के जगह पर शब्द का प्रयोग करना है पद्यांश, ठीक है, और पूरा संदर्भ उसी तरह लिखना है। देखिए लिखेंगे कि प्रस्तुत पद्यांश हमारी पाठ्य पुस्तक हिंदी काव्य खंड में संकलित धनुष भंग वन पथ पर नामक पाठ से लिया गया है। इसके रचयिता गोस्वामी तुलसीदास जी हैं। इस प्रकार से इसे लिखेंगे, आप पढ़े होंगे तो ये याद भी होगा आप सभी को।
इस प्रकार से क्या करना है कि इसका संदर्भ लिखना रहता है आपको। अब देखिए यहाँ पे श्री राम के नेत्रों में आंसू क्यों बहने लगे, तो आप सभी को पता है जब पढ़े हुए हैं तो श्री राम के नेत्रों में आंसू क्यों बहने लगे कि जब सीता जी उनके साथ चल रही थी तो वो थक गए और उन्होंने श्री राम जी से पूछा कि अभी हमारी कुटिया कहाँ पे है, कहाँ पे झोपड़ी बनाना है। ये सब दुख दुखी को दुख को देखकर श्री राम की आंखों में आंसू आ गया। इन्हीं शब्दों इन्हीं को अपने शब्दों में देखिए कैसे लिखेंगे। देखिए यहाँ पे सेकेंड नंबर आप डालेंगे और यहाँ पे लिखेंगे कि महल से निकलकर थोड़ी ही दूर चली थी कि उनके माथे पर पसीने की बूंद आ गई, ठीक है, तथा सुकोमल होठ सूख गए। तभी वे श्री राम से पूछती हैं कि अभी हमें कितनी दूर चलना है और हम अपनी झोपड़ी कहाँ, देखिए यहाँ पे ये क्या रहेगा आपका झोपड़ी है, ठीक है, झोपड़ी कहाँ बनाएंगे। सीता की इस दशा को देखकर श्री राम की आंखों में आंसू बहने लगे। तो इस प्रकार से इसका क्या करना था, आपको आंसर बताना था कि श्री राम की आंखों में आंसू क्यों आ गए, ठीक है। अब देखिए यहाँ पे आपका तीसरा नंबर का प्रश्न पूछ रहा है कि रेखांकित अंश पर कुटी करिहों कित हैं में कौन सा अलंकार है। इसमें देखिए पर कुटी करिहों कित में जो अलंकार है यहाँ पे लिखेंगे, इसमें जो अलंकार है अनुप्रास अलंकार है, इसे याद रखिएगा। इसमें कौन सा अलंकार है, तो अनुप्रास अलंकार। इसका आंसर आप लास्ट में इस तरह तीसरा नंबर का दे देंगे, ठीक है। अब देखिए आपके सामने अथवा में भी करके दिया है, इसका भी हल आप सभी को बता देते हैं। यदि बोर्ड के एग्जाम में यही प्रश्न आ जाए तो इसका आंसर आप कैसे लिखेंगे। अब देखिए यहाँ पे है अगला प्रश्न अथवा में कि मेवाड़ केसरी देखा रहा केवल रण का न तमाशा था, वह दौड़े दौड़े करता था रण, वह मन रक्त का प्यासा था, चढ़कर चेतक पर धूम धूम करता सेना रखवाली था, ले महामृत्यु को साथ साथ मानो प्रत्यक्ष कपाली था। तो देखिए ये क्या है कि महाराणा प्रताप के घोड़े के बारे में और महाराणा प्रताप के बारे में बताया जा रहा है। यहाँ पे जब महाराणा प्रताप के बारे में बताया जा रहा है तो यहाँ पे आप सभी का पता चलना चाहिए कि कौन से पार्ट से लिया गया है। तो महाराणा प्रताप के बारे में जो वर्णन किया गया है हल्दी घाटी के युद्ध में किया गया था और इसके लेखक कौन थे, तो श्याम नारायण पांडे जी थे। तो ये पार्ट से लिया गया है, ठीक है। अब देखिए यहाँ पे भी क्या करना है कि उपर्युक्त पद्यांश का संदर्भ लिखना है। कैसे लिखेंगे, तो यहाँ पे देखिए आप प्रश्नोत्तर संख्या अपना डालेंगे, जैसे बताएं इसको इस प्रकार से आप यहाँ पे लिख लीजिएगा और यहाँ पे लिखिएगा संदर्भ। संदर्भ में लिखना वही चीज़ कि प्रस्तुत पद्यांश हमारी पाठ्यपुस्तक हिंदी काव्य खंड में संकलित हल्दी घाटी, जब महाराणा प्रताप के बारे में या घोड़ा के बारे में ऐसी बात होता है तो वह हल्दी घाटी के युद्ध में महाराणा प्रताप के बारे में बताया गया है। तो यहाँ पे लिखेंगे हल्दी घाटी नामक पाठ से लिया गया है। इसके जो रचयिता हैं श्याम नारायण पांडे जी हैं। तो ये इस प्रकार से इसका आंसर लिखेंगे। अब यहाँ पे तीसरा प्रश्न है, यहाँ पे पूछ रहा है मेवाड़ केसरी किसे कहा गया है तथा वह मानसिक पर रक्त का प्यासा बनकर क्यों टूट पड़ा। तो देखिए इसका आंसर कैसे लिखेंगे, बस देखते रहिए आप। तीसरा डालेंगे, यहाँ पे लिखेंगे, देखिए कि महाराणा प्रताप को मुगलों से अपनी मृत्यु के रक्षा के लिए वीरतापूर्वक अकबर की सेना से युद्ध में विजयी हासिल करने के कारण मेवाड़ केसरी कहा गया। क्यों कहा गया था? तो युद्ध में अकबर की सेना से युद्ध में विजयी महाराणा प्रताप हासिल किए थे, इसीलिए उन्हें क्या कहा गया था? मेवाड़ केसरी कहा गया था। ठीक है, फिर इसके बाद देखिए वह मानसिक पर मानसिंह पर रक्त का प्यासा बनकर इसलिए, ठीक है, इसलिए टूट पड़ा क्योंकि मानसिंह हल्दी घाटी के जो युद्ध में विपक्षी सेना का नेतृत्व कर रहा था, इसलिए महाराणा प्रताप अपने स्वाभिमान के लिए मानसिक मानसिंह और उसकी सेना पर रक्त का प्यासा बनकर टूट पड़ा। तो इस तरह इसका आंसर आपको लिखना रहता है। ठीक है, इसको एक जगह कॉपी पे लिख लीजिए, इसे इन प्रश्नों को आप जरूर तैयार कर लीजिए। ठीक है, अब देखिए यहाँ पे अगला प्रश्न आपसे क्या पूछ रहा है कि रेखांकित अंश में प्रयुक्त अलंकार का नाम पूछ रहा है। तो देखिए जब यहाँ अलंकार भी आपको पहचानना बहुत सिंपल तरीका से आप इस अलंकार को पहचान सकते हैं। जब यहाँ से लेके पूरे यहाँ तक पढ़ेंगे, पढ़ते पढ़ते जब यहाँ पे आएंगे तो यहाँ पे लिखा है कि मनो मानो, इस तरह लिखा रहता है, जैसे यहाँ पे मानो लिखा है तो मनो मानो जनु जानो, इस तरह के कोई शब्द आपको वाक्य में मिलते हैं तो वहाँ पे आपके उत्प्रेक्षा अलंकार होता है। कौन सा अलंकार होता है? <coughs> सॉरी दोस्तों, वहाँ पे कौन सा अलंकार होता है? तो उत्प्रेक्षा अलंकार होता है। तो यहाँ पे आपका अलंकार पूछा है, रेखांकित अंश में प्रयुक्त अलंकार कौन सा है? तो उत्प्रेक्षा अलंकार है। तो देखिए इसका आंसर आप यहाँ पे तीसरा नंबर लिखेंगे और लिखेंगे यहाँ पे उत्प्रेक्षा अलंकार। ठीक है, तो देखिए फ्रेंड्स, जितने भी गद्यांश और पद्यांश से संबंधित आपके बोर्ड के एग्जाम में प्रश्न पूछे जाते हैं वह सभी इंपॉर्टेंट प्रश्न आप सभी को कराए हैं। इन सभी प्रश्नों को आप जरूर तैयार कर लीजिए। इसी प्रकार से जितने भी वायरल प्रश्न हैं वह सभी प्रश्न आप सभी को हिंदी के करा रहे हैं, तो आप जरूर उन सभी प्रश्नों को तैयार कर लीजिए। ठीक है, तो फ्रेंड्स आपको ये वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक करें, चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करें और अपने दोस्तों के पास अधिक से अधिक वीडियो को शेयर करें।